डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। काफ़ी दिनों के ब्रेक के बाद हमारी मुलाकात हो रही है। अगर आपको मेरा प्रीवियस लेक्चर याद होगा तो हमने प्रीवियस लेक्चर में protein और पॉलीपेप्टाइड को बहुत ही अच्छी तरह से समझ लिया है। आज के लेक्चर में हम protein के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। देखिए, protein लिविंग बॉडीज में डिफरेंट रोल प्ले करता है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप देखें तो एंजाइम ये लिविंग बॉडीज में रिएक्शन की रफ्तार को, उसकी स्पीड को बढ़ा देता है। मतलब ये बायोलॉजिकल कैटलिस्ट के तौर पर भी इस्तेमाल होता है, protein जो एंजाइम के तौर पर इस्तेमाल होता है। इसी तरह से जो लिविंग बॉडीज का जो स्ट्रक्चर होता है, है ना, उसका जो बैरूनी स्ट्रक्चर होता है, जो बाहरी उसका जो स्ट्रक्चर होता है, जैसे मसल, है ना, ये भी protein के बने होती हैं। इसी के साथ साथ बाल, नाखून, ये भी क्या है, protein के बने होते हैं। तो protein जो है ये लिविंग बॉडीज में डिफरेंट रोल प्ले कर रहा है, तो protein ही, लेकिन वो डिफरेंट डिफरेंट रोल प्ले कर रहा है। क्या रीजन है कि protein जो है वो डिफरेंट डिफरेंट रोल प्ले करते हैं? कभी वो एंजाइम की तरह बर्ताव करता है, कभी वो जो है स्ट्रक्चर बनाता है, बाल, नाखून या मसल्स वो बनाने में मददगार साबित होता है। तो क्या रीजन है protein के अंदर ऐसी क्या चीजें हैं जिसकी वजह से protein डिफरेंट रोल प्ले कर रहा है? इन्हीं बातों को अंडरस्टैंड करवाने के लिए protein के फोर लेवल स्ट्रक्चर रिप्रेजेंट किया गया। Protein का फोर लेवल स्ट्रक्चर जो है वो बयान किया गया, जिसके जरिए से हम बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि protein वो डिफरेंट रोल किस तरह से प्ले करता है। तो चलिए शुरू करते हैं protein के स्ट्रक्चर को। देखिए, फोर लेवल ऑफ protein जो होते हैं वो होता है primary structure, secondary structure, tertiary structure और Quaternary स्ट्रक्चर। ये फोर लेवल है protein स्ट्रक्चर के। अगर ये फोर लेवल ऑफ protein अगर आपको समझ में आ गए तो ऐसा समझ लीजिए कि protein आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गया। तो कौन-कौन से फोर लेवल है? सबसे पहला स्ट्रक्चर जो होता है वो कौन सा होता है? Primary structure. अगर आप देखोगे तो पहला जो स्ट्रक्चर है वो कौन सा स्ट्रक्चर? Primary structure. दूसरा स्ट्रक्चर सेकेंडरी स्ट्रक्चर, फिर उसके बाद Tertiary स्ट्रक्चर और फिर Quaternary स्ट्रक्चर। ये त-, जितने भी, अ, लेवल हैं protein स्ट्रक्चर के, इसको हम डिटेल से देखने वाले, एक एक करके हम प्राइमरी स्ट्रक्चर को, फिर सेकेंडरी स्ट्रक्चर को, Tertiary स्ट्रक्चर को और Quaternary स्ट्रक्चर को डिटेल से देखने वाले हैं। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरा लेक्चर लॉकडाउन के पीरियड में, यानी कोरोना वायरस के पीरियड में अगर आप मेरे लेक्चर को सुन रहे हैं तो आपके लिए खुशखबरी ये है कि ये सारे स्ट्रक्चर आपको जो आपका सिलेबस है उसमें से डिडक्ट कर लिए गए हैं। सिर्फ प्राइमरी स्ट्रक्चर आपको है, बाकी सेकेंडरी स्ट्रक्चर, टर्शियरी स्ट्रक्चर और Quaternary स्ट्रक्चर सिलेबस में से निकाल लिया गया है। तो अगर आप 2020 के अंदर, ठीक है, मतलब अगर आप 21 के अंदर अगर आपका एग्जाम देने वाले, two thousand, 2021 के अंदर अगर आप आपका एग्जाम देने वाले हैं, 12 का एग्जाम देने वाले हैं, तो आप सेकेंडरी, टर्शियरी और Quaternary स्ट्रक्चर को नहीं भी पढ़े तो चलेगा। लेकिन अगर आप आपका नॉलेज बढ़ाना चाह रहे हैं तो आप मेरे लेक्चर को जरूर सुनें, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि protein का प्राइमरी स्ट्रक्चर क्या है। Protein का प्राइमरी स्ट्रक्चर ये सिलेबस से डिटेक्ट नहीं हुआ है, ये आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, protein का प्राइमरी स्ट्रक्चर का मतलब होता है कि protein के अंदर जो अमाइनो एसिड मौजूद है उसका सीक्वेंस कैसा है, ठीक है। Protein में मौजूद अमाइनो एसिड के सीक्वेंस को ही प्राइमरी स्ट्रक्चर कहते हैं, ठीक है। Protein का जो अमाइनो एसिड का जो सीक्वेंस होता है, they are called primary structure. ये अगर स्ट्रक्चर, ये यानी प्राइमरी स्ट्रक्चर अगर डिफरेंट हो जाए, यानी अमाइनो एसिड का जो सीक्वेंस है, ठीक है, जैसे मैंने आपको 20 किस्म के अलग-अलग किस्म के अल्फा अमाइनो एसिड आपको बताया हुआ है ना, एलानिन, ग्लाइसिन, वेलिन, इस तरह के डिफरेंट आपको अल्फा अमाइनो एसिड मैंने बताया। तो इसका सीक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। अगर आप देखोगे तो ये जो स्ट्रक्चर, ये जो आपको नजर आ रहा है ये protein है। तो protein के अंदर ये जो, अ, अल्फा अमाइनो एसिड है इसका सीक्वेंस को ही हम क्या कहते हैं, इनकी एक खास तरतीब को ही हम क्या कहते हैं, प्राइमरी स्ट्रक्चर कहते हैं। अब अगर आपको किसी भी protein के, अ, प्राइमरी स्ट्रक्चर को अगर आपको रिप्रेजेंट करना है तो हर अल्फा अमाइनो एसिड को आपको 3 अल्फाबेट से रिप्रेजेंट करना होगा और फिर उनको तमाम अमाइनो एसिड्स को बॉन्ड के जरिए से एक दूसरे से, अ, जोड़ देना पड़ेगा, जिसके जरिए से एक आपको लंबी सी जंजीर मिलेगी। इस तरह से अगर आप देखोगे तो इस तरह से आपको एक लंबी सी जंजीर मिलेगी। इसमें क्या किया मैंने, हर अल्फा अमाइनो एसिड को 3 लेटर से मैंने क्या किया, रिप्रेजेंट किया। मैंने जब आपको अल्फा अमाइनो एसिड बताया तो तब आपको ये चीजें बताया था। तो ये मैंने क्या किया, अल्फा अमाइनो एसिड को डैश के जरिए से, बॉन्ड के जरिए से क्या कर दिया हूं, एक दूसरे से जोड़ दिया हूं। तो ये जो सीक्वेंस आपको मिला है, यही सीक्वेंस क्या कहलाता है, प्राइमरी स्ट्रक्चर कहलाता है। Protein के अंदर अल्फा अमाइनो एसिड के सीक्वेंस इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि अगर आपने एक अल्फा अमाइनो एसिड के सीक्वेंस को भी इधर उधर कर दिया, मतलब एक अल्फा अमाइनो एसिड जैसा यहां अगर फॉर एग्जांपल अगर आप देखोगे यहां एलानिन है, अब उसके जगह आपने ग्लाइसिन डाल दिया, यहां एलानिन है, ठीक है, यहां आपने क्या डाल दिया, ग्लाइसिन डाल दिया, तो पूरा protein चेंज हो जाएगा।
क्या हो जाएगा, पूरा के पूरा protein चेंज हो जाएगा। अब वो protein पहला वाला protein नहीं होगा, अब ये कोई डिफरेंट protein बन जाएगा। तो समझ सकते हैं कि ये सीक्वेंस कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ये सीक्वेंस, अ, के अंदर अगर आपने एक अमाइनो एसिड की, एक अल्फा अमाइनो एसिड की भी अगर आपने तब्दीली कर दी है तो पूरा का पूरा protein ही चेंज हो जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप देखोगे तो हीमोग्लोबिन जो होता है ये भी एक तरह का protein है जिसमें, अ, फोर जो है पॉलीपेप्टाइड चेन एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं। अब ये फोर पॉलीपेप्टाइड चेन के अंदर अगर आपने एक अल्फा अमाइनो एसिड को भी चेंज कर दिया, एक अल्फा अमाइनो एसिड को भी चेंज कर दिया, जैसे, अ, ग्लूटामिक एसिड की जगह आपने वेलिन डाल दिया, ठीक है, वो सीक्वेंस के अंदर कहीं ग्लूटामिक एसिड होगा, वहां अगर गलती से वेलिन चला गया तो अब जो हीमोग्लोबिन जो था वो अब हीमोग्लोबिन की तरह बर्ताव नहीं करेगा, वो उसकी तरह बिहेव नहीं करेगा। हीमोग्लोबिन का काम क्या होता है, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करवाना। तो अब वो जो है हीमोग्लोबिन उस तरह से अपनी रोल को प्ले नहीं करेगा, जिसकी वजह से इंसान की जिस्म में एक बीमारी पैदा हो जाती है जिसे हम सिकल सेल एनीमिया कहते हैं। देखिए, सिर्फ एक अल्फा अमाइनो एसिड को चेंज किया हूं, क्या किया हूं, सिर्फ एक अल्फा अमाइनो एसिड, एक हीमोग्लोबिन के एक अल्फा अमाइनो एसिड को, हजारों किस्म के अल्फा अमाइनो एसिड होते हैं, ठीक है, अल्फा, हजारों लाखों अल्फा अमाइनो एसिड हो गए, लेकिन सिर्फ एक अल्फा अमाइनो एसिड का अगर मैंने चेंज कर दिया तो कौन सी बीमारी जो है पैदा हो गई है, सिकल सेल एनीमिया नाम की एक बीमारी पैदा हो गई है, जिसके अंदर सांस लेने में प्रॉब्लम आपको होगा, सर में दर्द होगा, वोमिटिंग होगी, बहुत सारी ऐसा थकावट या गलावट, इस तरह से आपको डिफरेंट किस्म के जो है सिम्टम्स आपको नजर आने लगेंगे। तो आप समझ सकते हो कि ये जो है प्राइमरी स्ट्रक्चर कितना ज्यादा अहमियत का हामिल है। बोलो, बात समझ में आ गई? ठीक है। देखिए, protein के अंदर अल्फा अमाइनो एसिड के जब आप सीक्वेंस को रिप्रेजेंट करोगे तो आपको एक बात याद रखनी है कि लेफ्ट हैंड साइड का जो टर्मिनल होगा, जो मतलब लेफ्ट हैंड साइड का जो कोना होगा, जो टर्मिनल उसका होगा, वो एन टर्मिनल कहलाता है, और राइट हैंड साइड का जो टर्मिनल होता है उसे हम सी टर्मिनल कहते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप यहां देखोगे, ये मेरा जो है अभी फिलहाल मेरे जो है ये लेफ्ट हैंड साइड में मौजूद हैं, तो एक बात याद रखोगे तो ये वाला जो टर्मिनल होगा वो कौन सा टर्मिनल होगा, एन टर्मिनल होगा, और राइट हैंड साइड का जो टर्मिनल होगा वो कौन सा टर्मिनल होगा, सी टर्मिनल होगा। क्यों इसे हम एन टर्मिनल कहते हैं, क्यों सी टर्मिनल कहते हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूं कि यहाँ जो, अ, एस्पार्टिक एसिड है, इस एस्पार्टिक एसिड का इस कोने पर, इस टर्मिनल पर नाइट्रोजन ग्रुप मौजूद है, ठीक है।
और ये फिनिल एलानिन जो है, इस फिनिल एलानिन का इस सिरे पर सी ओ ओ ग्रुप मौजूद है, ठीक है। मतलब ये वाला जो टर्मिनल, यहाँ कार्बन मौजूद है, फिनिल एलानिन का कार्बोनिल ग्रुप मौजूद है और यहाँ एस्पार्टिक एसिड का नाइट्रोजन ग्रुप मौजूद है। इसीलिए जो लेफ्ट हैंड साइड का जो टर्मिनल होता है उसे हम क्या कहते हैं, एन टर्मिनल कहते हैं, और जो राइट हैंड साइड का जो टर्मिनल होता है इसे हम सी टर्मिनल कहते हैं। ये बात आपको इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जब आप इसका हाइड्रोलिसिस करोगे, जब भी आप, अ, protein के अंदर जो अल्फा अमाइनो एसिड है उनका जब आप हाइड्रोलिसिस करोगे तो ये बात आपको याद रखोगे कि सीधे हाथ की तरफ कौन होगा, कार्बोक्सिलिक ग्रुप मौजूद होगा, और उल्टे हाथ की तरफ left hand, left hand side की तरफ कौन मौजूद होगा, नाइट्रोजन ग्रुप मौजूद होगा, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि protein के सेकेंडरी स्ट्रक्चर से क्या मुराद है, protein का सेकेंडरी स्ट्रक्चर किसे कहते हैं। देखिए, protein एक बहुत बड़ा सा मॉलिक्यूल होता है, एक बहुत बड़ा सा मॉलिक्यूल होता है। तो उस protein के मॉलिक्यूल का एक छोटे से पार्ट को, एक छोटे से लोकलाइज पार्ट को आप जब थ्री डी रिप्रेजेंटेशन देते हो, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में जब उसको रिप्रेजेंट करते हो, उसे ही हम सेकेंडरी स्ट्रक्चर कहते हैं, ठीक है। अगर आप देखोगे तो एक बहुत बड़ा सा मॉलिक्यूल है protein का, ठीक है। उसमें मैंने क्या किया हूं, एक छोटे से हिस्से को थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में रिप्रेजेंट किया हूं, ठीक है। इस तरह से थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में एक छोटे से, अ, हिस्से को मैंने रिप्रेजेंट किया हूं। इसी छोटे से स्ट्रक्चर को मैं क्या कहता हूं, सेकेंडरी स्ट्रक्चर कहता हूं। जैसे मिसाल के तौर पर मैं समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए, ऐसे समझ के चलिए, देखिए ऐसा समझ के चलिए कि ये, ये जो आपको नजर आ रहा है ये protein है, ठीक है, ये protein है, ये बहुत बड़ा सा होगा, अभी तो मेरे हाथ में छोटा सा मैं आपको, अ, रिप्रेजेंट करके बता रहा हूं, ऐसा समझिए बहुत बड़ा सा है, ठीक है। तो ये छोटे से स्ट्रक्चर को का जब मैं, अ, ये वाले हिस्से को, छोटे से हिस्से को मैं क्या करता हूँ, three D three dimension structure में रिप्रेजेंट करता हूँ, ठीक है। या इस हिस्से को, इस छोटे से हिस्से को मैं इस तरह से रिप्रेजेंट करता हूँ, ठीक है। ये छोटा सा हिस्सा मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, या ये छोटा से हिस्से को मैं जब रिप्रेजेंट कर रहा हूँ तो इसे मैं कहता हूँ सेकेंडरी स्ट्रक्चर, ठीक है। ये protein एक बहुत बड़ा सा मॉलिक्यूल है, ठीक है। जब मैं इसके छोटे से हिस्से को थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में रिप्रेजेंट करता हूं, या कोई भी हिस्सा, कहीं भी कभी हिस्से को जब मैं क्या करता हूं थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में रिप्रेजेंट करता हूं, तो इसे ही मैं क्या कहता हूं, सेकेंडरी स्ट्रक्चर कहता हूं। अब ये जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है वो दो तरह का हो सकता है, एक को हम कहते हैं Alpha Helix स्ट्रक्चर और एक को हम कहते हैं Beta Pleated स्ट्रक्चर, ठीक है। अभी डिटेल से हम इसको, इन बातों को समझने वाले हैं कि, अ, Alpha Helix स्ट्रक्चर किसे कहते हैं और Beta Pleated स्ट्रक्चर किसे कहते हैं।
सबसे पहले हम ये देखते हैं कि Alpha Helix स्ट्रक्चर किसे कहते हैं। देखिए, Alpha Helix स्ट्रक्चर, protein का Alpha Helix स्ट्रक्चर उस छोटे से हिस्से को कहते हैं, protein के उस छोटे से हिस्से को हम Alpha Helix स्ट्रक्चर कहते हैं जिसमें protein इस तरह से हेलिकल फॉर्म में मौजूद होता है, ठीक है, स्पाइरल फॉर्म में। अगर आप देखोगे तो इस तरह का जो स्पाइरल फॉर्म आपको नजर आ रहा है, ठीक है, इस तरह का स्पाइरल फॉर्म आपको जो नजर आ रहा है, अगर आप इसको थोड़ा सा, अ, अच्छे से देखने की कोशिश करोगे तो इस तरह से आपको जो, अ, हेलिकल स्ट्रक्चर जो नजर आएगा, ठीक है, इस तरह से जो स्पाइरल स्ट्रक्चर जो नजर आएगा, इसे हम कहते हैं अल्फा हेलिकल स्ट्रक्चर या Alpha Helix स्ट्रक्चर इसे हम कहते हैं। अगर आप protein के इस Alpha Helix स्ट्रक्चर को अगर आप देखोगे, यानी secondary structure, alpha helix secondary structure को अगर आप देखोगे तो इस स्ट्रक्चर के अंदर हर टर्न में, हर जो, जो आपको टर्न नजर आ रहा है, इस तरह का जो एक जो टर्न होता है, यहां से लेकर यहां तक का जो एक टर्न है पूरा, अगर आप यहां देखोगे तो यहां से लेकर यहां तक का जो एक टर्न होता है, इसमें टोटल 3.6 अल्फा अमाइनो एसिड मौजूद होते हैं। 3.6 अल्फा अमाइनो एसिड का मतलब ये होता है कि 10 जो टर्न होते हैं उसमें 36 अल्फा अमाइनो एसिड होते हैं। मतलब इस तरह के जो 10 टर्न हो गए, 10 टर्न्स जो होते हैं, 10 टर्न जब बन जाएंगे तो उसमें टोटल 36 अल्फा अमाइनो एसिड होते हैं। 10 टर्न में टोटल 36 अल्फा अमाइनो एसिड, तो एक टर्न में कितना हुआ, एक जो टर्न है उसमें कितना अल्फा अमाइनो एसिड हुए, 3.6 अल्फा अमाइनो एसिड हुए। तो जो एक जो टर्न होता है alpha amino acid, अ, सेकेंडरी स्ट्रक्चर के अंदर, Alpha Helix स्ट्रक्चर के अंदर जो एक टर्न होता है उसमें कितने अल्फा अमाइनो एसिड होते हैं, 3.6 अल्फा अमाइनो एसिड मौजूद होते हैं। अच्छा, ये टर्न किस वजह से तैयार हुआ है पता है आपको? इसमें ये टर्न इस वजह से हुआ है, ये जो हेलिकल स्ट्रक्चर जो बना है वो इस वजह से बना है कि एक अल्फा अमाइनो एसिड का कार्बोनिल ग्रुप, एक अल्फा अमाइनो एसिड का कार्बोनिल ग्रुप चौथे अल्फा अमाइनो एसिड के चौथे नंबर का जो अल्फा अमाइनो एसिड है उसके एनएच ग्रुप के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। रिपीट कर रहा हूं बात को, एक अल्फा अमाइनो एसिड का कार्बोनिल ग्रुप चौथे अल्फा अमाइनो एसिड के नाइट्रोजन ग्रुप एनएच ग्रुप के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। जब वो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, यहाँ का और यहाँ का क्या करेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा, तो ये एक दूसरे से कैसे हो जाएंगे, करीब आ जाएंगे, तो जिसकी वजह से यहाँ क्या तैयार हो जाता है, इस तरह का एक हेलिकल स्ट्रक्चर यहाँ तैयार। देखो स्ट्रेट है, लेकिन जब वो इस यहाँ का और यहाँ का ये एक दूसरे को क्या करेंगे, कशिश करेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड से जब एक दूसरे को खींच-, खींचेंगे, तो जब वो खींचेंगे तो यहाँ क्या हो जाता है, इस तरह का एक हेलिक्स तैयार हो जाता है, एक स्पाइरल स्ट्रक्चर वहां तैयार हो जाता है, ठीक है। इसी तरह से तमाम, अ, जो है, अ, अ, जो कार्बोनिल ग्रुप और एनएच ग्रुप एक दूसरे को क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, जिसकी वजह से ये स्ट्रक्चर, यहाँ का स्ट्रक्चर कैसा हो जाएगा, हेलिकल स्ट्रक्चर वहां तैयार हो जाएगा। तो इस स्ट्रक्चर, इस स्ट्रक्चर को मैं क्या कहूंगा, Alpha Helix स्ट्रक्चर कहूंगा।
ठीक है। अब एक बात आपको ये याद रखिए, कर रखना है कि इस स्ट्रक्चर के अंदर अगर आप देखोगे, मैं इसको अगर इस तरह से रिप्रेजेंट करूं तो हाइड्रोजन बॉन्ड जो होता है, ठीक है, ये जो टर्न है इसका जो एक्सिस है उसके पैरेलल में होते हैं। जो हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा यहां से लेकर यहां तक अगर आप देखोगे, ये यहां देख लीजिए आप, ये जो हाइड्रोजन बॉन्ड तैयार हुआ है तो ये जो है ये इसके एक्सिस के, जो इसका एक्सिस है, ठीक है, ये ऐसे टर्न हुए ना, तो इसका जो एक्सिस बनेगा तो उस एक्सिस के पैरेलल में ही हाइड्रोजन बॉन्ड रहेगा, ठीक है। हाइड्रोजन बॉन्ड जो होता है वो Alpha Helix स्ट्रक्चर का जो एक्सिस होता है उसके पैरेलल में होते हैं। और जो अल्किल ग्रुप जो होता है, ठीक है, अल्फा अमाइनो एसिड के अंदर जो अल्किल ग्रुप होता है वो इस तरह से बाहर निकला हुआ होगा, ठीक है, आउटसाइड में होगा। बोलो बात समझ में आ रही है, ठीक है। कार्बोनिल ग्रुप, एच ग्रुप क्या करेगा, इस तरह से एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा, और जो आर ग्रुप होगा वो इस तरह से बाहर आउटसाइड निकला हुआ होगा। इस तरह से Alpha Helix स्ट्रक्चर को जो है हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। बोलो बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब अगर आप अपने बालों के प्रोटीन्स को अगर आप देखोगे, यानी केराटिन नाम के प्रोटीन को अगर आप देखोगे, या जो मसल्स के अंदर जो प्रोटीन होता है यानी मायोसिन नाम का जो प्रोटीन होता है, ये पूरी तरह से अल्फा हेलिकल स्ट्रक्चर में ही पाया जाता है। अगर आप देखोगे तो ये मसल्स है, ठीक है, तो मसल्स के अंदर जो प्रोटीन होगा, ठीक है, ये जो प्रोटीन इसके अंदर होगा वो रेशो के फॉर्म में इस तरह से जो है Alpha Helix के फॉर्म में ही मौजूद होते हैं। इसी तरह से जो बाल है, ये बाल है हमारा, ठीक है, इस बाल के अंदर भी जो प्रोटीन होगा, जो केराटिन नाम का जो प्रोटीन है, वो भी कैसे होगा, इस तरह से हेलिकल स्ट्रक्चर के फॉर्म में ही मौजूद होता है। यानी जो मायोसिन और जो केराटिन नाम का जो प्रोटीन है वो पूरी तरह से, उसका जो स्ट्रक्चर है वो पूरी तरह से अल्फा हेलिकल फॉर्म में ही होता है। बोलो बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब बात करते हैं प्रोटीन का जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है उसकी दूसरी किस्म यानी Beta Pleated स्ट्रक्चर। देखिए प्रोटीन का Beta Pleated स्ट्रक्चर उस वक्त तैयार होता है जब प्रोटीन की दो साइड चेन एक दूसरे से साइड बाय साइड चलती हैं। जैसे अगर आप देखोगे तो ये प्रोटीन की, ये प्रोटीन है, ठीक है, ये इसकी एक पूरी पॉलीपेप्टाइड चेन है। तो इसमें क्या होता है, ये, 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 ये वाली जंजीर और ये वाली जंजीर एक दूसरे से इस तरह से साइड बाय साइड मौजूद होगी, ठीक है, ठीक है, इस तरह से एक दूसरे से जुड़ी हुई होगी, थोड़ी सी इस तरह से नजदीक जुड़ी हुई होगी। तो इस तरह का जो स्ट्रक्चर तैयार होता है, इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं Beta Pleated स्ट्रक्चर, ठीक है। Beta Pleated स्ट्रक्चर में क्या होता है, इस अल्फा मतलब अगर आप देखोगे तो ये वाली जो जंजीर है, इस अल्फा अमाइनो एसिड का कार्बोनिल ग्रुप इस जंजीर के एनएच ग्रुप के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड करेगा, ठीक है। इसका कार्बोनिल ग्रुप इसके साथ क्या करेगा, इस जंजीर के साथ, जंजीर, जंजीर के एनएच ग्रुप के साथ क्या करेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड करेगा, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा, जिसकी वजह से ये इसकी तरफ खींची जाएगी, ठीक है, इस तरह से खींची जाएगी। तो जिसकी वजह से क्या होता है, ये दो जंजीरें एक दूसरे से इस तरह से साइड बाय साइड मौजूद होती हैं। इसी स्ट्रक्चर को हम कहते हैं Beta Pleated स्ट्रक्चर, ठीक है। और ये इस तरह से जिगजैग फॉर्म में मौजूद होता है। अगर आप यहाँ स्ट्रक्चर के अंदर देखोगे तो दो साइड चेन, ठीक है, एक ये साइड चेन है और एक ये वाली साइड चेन जो है वो जिगजैग फॉर्म में, ठीक है, जिगजैग फॉर्म में एक दूसरे से जुड़ी हुई है, ठीक है। ये देखो, अगर आप देखोगे ये वाला जो स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहा है तो ये protein का ये वाला स्ट्रक्चर Beta Pleated स्ट्रक्चर कहलाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें दो जंजीरें कैसी हैं, एक दूसरे से साइड बाय साइड एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। इसमें क्या हुआ है, अगर आप देखोगे तो एक चेन का कार्बोनिल ग्रुप दूसरी चेन के नाइट्रोजन के साथ क्या किया उसने, हाइड्रोजन बॉन्ड बनाया, ठीक है, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से इसने क्या कर लिया है, हाइड्रोजन बॉन्ड बना लिया है। बोलो बात समझ में आ रही है? तो इसे हम कहते हैं Beta Pleated स्ट्रक्चर। अगर आप इस Beta Pleated स्ट्रक्चर को अगर आप रिप्रेजेंट करने की कोशिश करोगे तो जो कार्बोनिल ग्रुप है और जो एनएच ग्रुप है वो एक प्लेन में होंगे, ठीक है, कार्बोनिल ग्रुप और एनएच ग्रुप एक प्लेन में मौजूद होंगे, जबकि जो जो अल्किल ग्रुप इसके अंदर मौजूद होगा वो अबव the plane होगा और बिलो the plane होगा, ठीक है। अगर आप कार्बोनिल ग्रुप को जब भी रिप्रेजेंट करोगे बीटा, Beta Pleated स्ट्रक्चर के अंदर, तो जो कार्बोनिल ग्रुप और एनएच ग्रुप होगा वो कैसे होंगे, एक ही प्लेन में होंगे, लेकिन अल्काइल ग्रुप जो होगा वो अबव the plane होगा या तो बिलो the plane होगा। अगर आप यहाँ देखोगे तो ये कार्बोनिल ग्रुप जो आपको नजर आ रहा है और एनएच ग्रुप जो आपको यहाँ नजर आ रहे हैं, कार्बोनिल ग्रुप और एनएच ग्रुप ये कैसे हैं, इन दी प्लेन है, प्लेन में मौजूद हैं। जबकि जो आर ग्रुप आपको यहाँ नजर आ रहा है, जो अल्किल ग्रुप आपको यहाँ नजर आ रहा है, ये अबव the plane और बिलो the plane होते हैं। अब ये जो, जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर है वो किस तरह से जो है अपना रोल अदा करता है protein के अंदर। देखिए ये जो आ, मैंने बताया आपको कि किसी भी protein के अंदर Alpha Helix स्ट्रक्चर भी हो सकता है और साथ ही साथ जो है वो उसके उसी के अंदर Beta Pleated स्ट्रक्चर भी होगा। अगर आप देखोगे तो ये जो protein आपको नजर आ रहा है, ठीक है, तो इस, इस protein के अंदर इस तरह का Alpha Helix स्ट्रक्चर भी होगा और यहाँ Beta Pleated स्ट्रक्चर भी मौजूद होगा। तो एक ही protein के अंदर दोनों स्ट्रक्चर मौजूद हो सकते हैं, Alpha Helix स्ट्रक्चर भी मौजूद हो सकता है और Beta Pleated स्ट्रक्चर भी मौजूद हो सकता है। अब ये किस तरह से रोल प्ले जो है करते हैं, तो इसकी एक मिसाल आप इस तरह से समझ लीजिए कि जो स्पाइडर होती है, जो मकड़ी होती है, उसका जो जाला होता है, उस जाले की जो स्ट्रेंथ है, उसकी जो मजबूती है, वो मजबूती होती है उसमें मौजूद Beta Pleated स्ट्रक्चर की वजह से। जैसे मैं साथ देखो, ये स्ट्रक्चर के जरिए से हम समझने की कोशिश करते हैं कि अगर आप देखोगे तो ये स्ट्रक्चर जो आपको नजर आ रहा है ये protein है, ठीक है, जो सिल्क के अंदर मौजूद होता है, जो, जो जाला होता है, मकड़ी का जो जाला होता है उसके अंदर मौजूद होता है। तो उसकी जो स्ट्रेंथ है, उसकी जो मजबूती है, वो किसकी वजह से है, उस स्ट्रेंथ की मजबूती क्या है, इस Beta Pleated रीजन की वजह से। ये जो आपको नजर आ रहा है यहाँ कैसे हैं, जंजीरें एक दूसरे से साइड बाय साइड एक दूसरे से जुड़ी हुई है, है ना। तो ये स्ट्रक्चर, ये जो रीजन है, ये कौन सा रीजन है इसका, Beta pleated रीजन है। तो इसकी, इसकी जो स्ट्रेंथ है, ये जो मकड़ी का जो जाला होता है उसकी जो स्ट्रेंथ होती है वो इस रीजन की वजह से होती है। और जो उसकी इलास्टिसिटी होती है, उसकी जो लचक होती है, वो इस अल्फा हेलिकल जो रीजन है, यहाँ जो अगर आप देखोगे तो यहाँ protein कैसा है, हेलिकल फॉर्म में मौजूद है। तो इस रीजन की वजह, वजह से, इस, अ, रीजन की वजह से उसके अंदर क्या आ जाती है, इलास्टिसिटी आ जाती है। बोलो बात समझ में आ रही है? ठीक है। अब बात करते हैं protein का टर्चरी स्ट्रक्चर किसे कहते हैं। देखिए protein का पूरा के पूरा मॉलिक्यूल, ठीक है, protein के जब पूरे मॉलिक्यूल को हम जब थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में रिप्रेजेंट करते हैं उससे ही हम टर्चरी स्ट्रक्चर कहते हैं। यानी protein tertiary structure के फॉर्म में मौजूद होता है। अगर आप देखोगे तो ये पूरा protein का मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो जब ये protein के मॉलिक्यूल के को हमने थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में जब हमने रिप्रेजेंट कर दिया है तो इससे ही हम क्या कहते हैं, कहते हैं टर्चरी स्ट्रक्चर हम कहते हैं, ठीक है। तो protein का जब हम पूरा इंटायर स्ट्रक्चर जो होता है, पूरा का जो पूरा स्ट्रक्चर जो उसका होता है, जब हम उसे थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में रिप्रेजेंट करते हैं तो इसे हम टर्चरी स्ट्रक्चर कहते हैं। तो टर्चरी स्ट्रक्चर के अंदर अगर आप देखोगे तो अल्फा हेलिकल फॉर्म भी मौजूद है, ठीक है। इसी तरह से इसमें Beta Pleated फॉर्म में मौजूद है, ठीक है। तो बहुत सारे अल्फा, Alpha Helix और बहुत सारे Beta Pleated फॉर्म एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे, ठीक है, और वो एक टर्चरी स्ट्रक्चर तैयार कर लेंगे। बोलो बात समझ में आ रही है? ठीक है। देखिए protein का जो टर्चरी स्ट्रक्चर होता है वो बहुत ज्यादा स्टेबल होता है और इसकी स्टेबिलिटी इस वजह से होती है क्योंकि इसमें डिफरेंट किस्म की बॉन्डिंग पाई जाती है, डिफरेंट किस्म की बॉन्डिंग होती है। कहीं-कहीं इनके पास हाइड्रोजन बॉन्ड भी होता है, कहीं-कहीं इनके पास जो है डायपोल डायपोल अट्रैक्शन भी होता है, कहीं-कहीं डाइसल्फाइड बॉन्ड भी इनके पास पाया जाता है, कहीं-कहीं ऐसा होता है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के जरिए से दो, अ, मॉलिक्यूल एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। अगर आप यहाँ देखोगे तो ये वाला जो स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहा है, यहाँ क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड आपको नजर आएगा, है ना, यहाँ हाइड्रोजन बॉन्ड है। इसी तरह से अगर आप यहाँ देखोगे यहाँ मिथियोनिन है, मिथियोनिन के अंदर सल्फर होता है, अब वो सल्फर का ऑक्सीडेशन होकर वो क्या करेंगे, डाइसल्फाइड बॉन्ड वहां तैयार कर लेंगे। तो यहाँ, यहाँ जो है डाइसल्फाइड बॉन्ड पाया जाता है। इसी तरह से अगर आप देखोगे तो यहाँ एन एच थ्री ग्रुप तैयार हो गया है। एन एच थ्री ग्रुप कैसे तैयार हुआ है ये हमें, मैंने आपको, अ, जब, अ, ज्यूटर आयन बताया था तब आपको बताया था कि एन एच थ्री आयन और सी ओ माइनस आयन किस तरह से तैयार होते हैं। तो यहाँ N H three plus ion ammonium ion तैयार हो गया, यहाँ सी ओ माइनस तैयार हुआ। अब ये एक दूसरे से कौन सी बॉन्ड के जरिए से जुड़ जाएगी या किस, अ, कौन से फोर्स से एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से ये एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। तो ये डिफरेंट किस्म की बॉन्डिंग होने की वजह से, डिफरेंट किस्म की बंदिशें होने की वजह से ये जो स्ट्रक्चर होता है protein का जो टर्चरी स्ट्रक्चर होता है वो बहुत ज्यादा स्टेबल होता है।
अब बात करते हैं protein के Quaternary स्ट्रक्चर के सिलसिले में। देखिए, protein का Quaternary स्ट्रक्चर कहते हैं जब protein की जो टर्चरी स्ट्रक्चर होता है, जब दो या दो से ज्यादा टर्चरी स्ट्रक्चर एक दूसरे से जुड़ जाते हैं और कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर, बहुत ज्यादा पेचीदा स्ट्रक्चर जब वो तैयार कर लेते हैं, तो इसे ही हम कहते हैं Quaternary स्ट्रक्चर। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा, ये जितनी भी बातें मैंने आपको बताया हूं, इसको थोड़ा सा शॉर्ट में समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, प्राइमरी स्ट्रक्चर किसे कहते हैं? Protein का जो सीक्वेंस होता है, अल्फा अमाइनो एसिड का जो सीक्वेंस protein के अंदर मौजूद होता है, इसे हम कहते हैं प्राइमरी स्ट्रक्चर। और सेकेंडरी स्ट्रक्चर किसे कहते हैं? जब protein के एक पर्टिकुलर हिस्से को हम थ्री डी स्ट्रक्चर में रिप्रेजेंट करते हैं, उसे हम कहते हैं सेकेंडरी स्ट्रक्चर। और टर्चरी स्ट्रक्चर किसे कहते हैं? Protein का इंटायर मॉलिक्यूल, protein के इंटायर मॉलिक्यूल को जब हम थ्री डायमेंशनल, डायमेंशनल स्ट्रक्चर में रिप्रेजेंट करते हैं, इसे हम कहते हैं टर्चरी स्ट्रक्चर। और Quaternary स्ट्रक्चर किसे कहते हैं? जब दो या दो से ज्यादा टर्चरी स्ट्रक्चर एक दूसरे से जुड़ जाते हैं और एक बड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर तैयार करते हैं, इसे ही हम कहते हैं Quaternary स्ट्रक्चर। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको protein के फोर लेवल स्ट्रक्चर आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, जब तक अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।